हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं नियो वर्ल्ड एक यूट्यूब चैनल। दोस्तों आपके लिए गुड न्यूज है और आज का ये वीडियो काफी खास होने वाला है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं railway की नई वैकेंसी की अपडेट। तो दोस्तों railway की तरफ से सीधी भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, बिना परीक्षा के सीधी भर्ती होने वाली है। तो अगर आप भी इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं, सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखेगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको इस वैकेंसी की पूरी जानकारी देंगे, जैसा कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, आवेदन कब से कब तक चलेंगे, तो इन सभी बातों पर पूरी चर्चा हम करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से शिकायत भी रहती है, आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा, ताकि आपके दोस्तों को इस वैकेंसी के बारे में पता चले और वो भी अप्लाई कर सके। और रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरियों की जानकारी के लिए आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ घंटी का बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा और प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं railway की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, 2021 का नया नोटिफिकेशन है, ऑफिशियली जारी कर दिया गया है। सीधी भर्ती है, बिना एग्जाम के, कोई भी एग्जाम आपकी नहीं हो रही है। एप्लीकेशन फीस जो है सभी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए बिल्कुल फ्री है, तो यहां पर सभी कैंडिडेट्स फ्री में भी अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है आवेदन करने की वो है 14 जनवरी 2021। तो दोस्तों इसके आवेदन जो है ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी स्टेट में आप रहते हैं तो आप अप्लाई जरूर कीजिएगा, मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों आप सभी के लिए एक और गुड न्यूज है, अगर आप 10वीं पास, 12वीं पास, ग्रेजुएट पास या फिर अगर आप टेक्निकल क्वालिफाइड हैं जैसा कि आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री पास हैं, तो आप सभी के लिए गुड न्यूज है, क्योंकि railway में, एसएससी में, बैंक में, पुलिस में, आर्मी में, इन सभी विभागों में और भी बम्पर भर्तियां आ चुकी है। इनके अलावा और भी ऐसे विभाग है जिनमें और बम्पर भर्तियां आ चुकी है। तो दोस्तों उन सभी की जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर tips viral buzz dot X Y Z पर। यहां पर आप जाकर के इन सभी भर्तियों की जानकारी ले सकते हैं और आवेदन भी कर सकते हैं। तो आज ही गूगल में सर्च करें tips viral buzz dot X Y Z, यहां पर आप जाकर के पूरी जानकारी ले सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। यहां पर आपको नोटिफिकेशन के साथ साथ आवेदन करने का लिंक भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की नई वैकेंसी की जो कि निकाली जा रही है railway की तरफ से। ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन और इस नोटिफिकेशन के बेसिस पे हम आपको वैकेंसी की पूरी जानकारी देने वाले हैं। आवेदन कब से कब तक चलेंगे, जैसा कि आप देखते हैं 14 जनवरी 2021 इसकी लास्ट डेट है आवेदन करने की। चलिए पूरी चर्चा के लिए आपको सीधा वेबसाइट पर ही लेके चलते हैं। तो ये जो वैकेंसी निकाली जा रही है Indian railway rail wheel plant की तरफ से वैकेंसी निकाली जा रही है। पोस्ट जो है यहाँ पर काफी सारी है, वेरियस कैटेगरीज के अंदर वैकेंसी है। डिप्लोमा और B BTech pass candidates apply कर सकते हैं। अगर आप बीएससी पास भी हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर काफी सारी ब्रांचेस मेंशन की गई है। टोटल मिलाकर के 70 वैकेंसीज जारी कर दी गई है। अप्लाई केवल आपको ऑनलाइन ही करना होगा। दोस्तों पोस्ट वाइज जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पर आकर के आप और भी डिटेल्स में जानकारी ले सकते हैं।
ऑल इंडिया की वैकेंसी है, मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में यहाँ पर आपकी कोई भी एग्जाम का जिक्र नहीं किया गया है। यहाँ पर आकर के आप पूरी जानकारी ले सकते हैं किस प्रकार आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। ठीक है, यहाँ पर आपको सैलरी के तौर पर स्टाइफंड मिलेगा जो कि डिप्लोमा वाले को आठ हजार और बाकी जो ग्रेजुएट कैंडिडेट्स हैं उनको नौ हजार रुपए का स्टाइफंड दिया जाएगा। एज लिमिट जो एज पर रूल्स के अकॉर्डिंग रहेगी और वहीं एप्लीकेशन फीस जो है सभी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए बिल्कुल फ्री है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर आप पोस्ट वाइज चेकआउट कर सकते हैं कि बी बीटेक पास कैंडिडेट्स के लिए क्या चाहिए, डिप्लोमा पास कैंडिडेट्स के लिए क्या चाहिए। तो यहाँ पर डिप्लोमा और अगर आप ग्रेजुएट पास हैं इन रिलेवेंट डिसिप्लिन में, इंजीनियरिंग पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और इस वैकेंसी के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है वो भी जानकारी यहाँ पर दी गई है। और आपको बता दें आवेदन शुरू हो चुके हैं, चौदह जनवरी दो हज़ार इक्कीस इसकी लास्ट डेट है, तो आज ही अप्लाई कर दीजिए। यहाँ पर आवेदन करने का लिंक मिल जाएगा विथ ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिंक के साथ में। तो ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक, यहाँ पर आप जाकर के पूरी वैकेंसी की जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर आप देखते हैं अप्लाई किस प्रकार करना है। यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी दिया गया है, एक्टिवेट है लिंक, तो यहाँ पर क्लिक करके भी आप डायरेक्टली जा सकते हैं। तो नोटिफिकेशन में आपको किस प्रकार पूरी जानकारी दी गई है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है और किस प्रकार आपको अप्लाई करना है। ऊपर जाएंगे तो आपको और भी जानकारी मिल जाएगी, जैसा कि स्टाइफंड क्या रहेगा, मोड ऑफ सिलेक्शन किस प्रकार रहेगा, वो पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है। कौन कौन सी पोस्ट है, कैटेगरी वाइज कितनी कितनी वैकेंसीज हैं, क्या क्वालिफिकेशन होगी, कब से कब तक आवेदन चलेंगे, एज लिमिट क्या होगा और एप्लीकेशन फीस होगी या नहीं होगी, सारी जानकारी यहां पर मेंशन की गई है। तो अधिक जानकारी के लिए नोटिफिकेशन को चेकआउट कीजिएगा। इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई भी सवाल या कोई भी क्वेरीज है तो कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.